आदाब, नमस्कार एंड गुड इवनिंग। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का QNS न्यूज़ की शाम की न्यूज़ बुलेटिन में और मैं हूं आंचल मिस्कीन। चलिए बिना समय गवाए खबरों का सिलसिला शुरू करते हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले तेंदुए के हमले में एक छः साल की बच्ची लापता हुई थी। उसी बच्ची की बॉडी गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के जजूना मंडी के पास के बाग में मिली। पिछले महीने पुलवामा रोड एक्सीडेंट में 19 साल का लड़का जो जख्मी हुआ था, आज उसकी मौत हुई। वहीं पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का मजदूर बारामूला के कुंजर इलाके में बिजली का करंट लगने से बुरी तरह से जख्मी हुआ। गुर्रेज के तुल्लेल इलाके में बादल के फटने से डेढ़ सौ भेड़ों की हुई मौत। दोस्तों, वहीं बादल फटने से गांदरबल के वतलार इलाके में बाढ़ आई और इस कारण कई घर और इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान हुआ। रामबन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने एडवाइजरी जारी करते हुए लोगों से गुजारिश की कि चिनाब में पानी के बढ़ते स्तर के कारण रिवर बैंक्स यानी नदी के किनारे के पास ना जाएं। इसी के साथ सांबा डिस्ट्रिक्ट में भी बसंतर नदी के स्तर को देखकर फ्लड अलर्ट की घोषणा की। फ्लड सीजन को नज़र में रखते हुए चीफ इंजीनियर इरिगेशन और फ्लड कंट्रोल डिपार्टमेंट कश्मीर ने आज फ्लड प्रिपेयर्डनेस का जायज़ा लिया। वहीं यूपी और राजस्थान में बिजली गिरने से 60 लोगों की मौत हुई। इनमें से 11 लोग जयपुर में सेल्फी लेते टाइम बिजली गिरने से मौत की चपेट में आए। इस खबर के बाद प्रधानमंत्री ने दुख जताने के साथ साथ पीएम रिलीफ फंड से मारे गए लोगों की फैमिलीज़ को कॉम्पनसेशन देने का फैसला किया और इसी के साथ ही यूपी और राजस्थान के स्टेट गवर्नमेंट्स ने भी पाँच पाँच लाख रुपए पीड़ित परिवारों को एज कॉम्पनसेशन देने की अनाउंसमेंट की। बारामूला डिस्ट्रिक्ट के शीरी और क्रीरी इलाके में दो ड्रग पेडलर्स को कुछ नारकोटिक सब्सटेंस के साथ गिरफ्तार किया गया। डीसी गांदरबल सहित मिशन डायरेक्टर एनएचएम J&K ने आज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गांदरबल में एनएचएम के अंडर एस्टैब्लिश्ड डायलिसिस सेंटर को इनॉग्रेट किया। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना सेहत स्कीम के तहत डोडा में 73 परसेंट रजिस्ट्रेशन रिसीव किया गया। अलग अलग डिपार्टमेंट्स से लागू हुए सोशल सेक्टर स्कीम्स का जायज़ा लेने के लिए डीडीसी कुलगाम ने ICDS, social welfare, labour and FCS and CA departments से मीटिंग की। जे के हॉर्टिकल्चर प्रोड्यूस और मार्केटिंग कॉरपोरेशन को रिवाइव करने के लिए मुंबई बेस्ड कंसल्टेंसी फर्म के रिप्रेजेंटेटिव्स ने लेफ्टिनेंट गवर्नर के एडवाइज़र फारूक खान से सिविल सेक्रेटरीट श्रीनगर में मुलाकात की। दोस्तों, वहीं लोकसभा स्पीकर श्री ओम बिरला ने आज जानकारी दी कि 19 जुलाई से लेकर 13 अगस्त तक पार्लियामेंट का मानसून सत्र शुरू होगा। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने नागपुर में इंडिया का पहला एलएनजी प्लांट यानी लिक्विफाइड नेचुरल गैस प्लांट का उद्घाटन किया।
दोस्तों, ये तो थी आज की खबरें। चलिए अब QNS के कोविड अपडेट्स जान लेते हैं। आज जम्मू कश्मीर से कुल 155 नए टोटल पॉजिटिव केसेस दर्ज हुए, जिसमें जम्मू डिवीजन से 42 और कश्मीर डिवीजन से 113 नए केसेस दर्ज हुए और वहीं आज कोई डेथ रिकॉर्ड नहीं किया गया। कोविड अपडेट्स के साथ साथ अब कोविड से जुड़ी कुछ खबरें भी जान लेते हैं। डीसी जम्मू का आज बयान आया कि दुनिया का largest vaccine drive significantly progress कर रहा है और साथ ही ये भी कहा कि कोविड 19 के अगेंस्ट हमारी जंग को मजबूत करने के लिए वैक्सीनेशन ही हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट हथियार है। कोविड से जुड़ा डीसी गांदरबल का बयान आया कि पिछले हफ्ते के कंपैरिजन में इस हफ्ते कोविड केसेस में बढ़ोतरी देखने को मिली है, तो इसी को नज़र में रखते हुए उन्होंने सबसे कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करने की अपील की। साथ ही उन्होंने ये भी जानकारी दी कि पॉजिटिविटी रेट गिरकर 0.4 परसेंट दर्ज हुआ और रिकवरी रेट बढ़कर 98 परसेंट पर आ चुका है। डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के इंस्ट्रक्शंस अनुसार government degree college for women Anantnag में स्टाफ और फैकल्टी के लिए वैक्सीनेशन ड्राइव कंडक्ट किया गया। सब सेंटर अचकोजा पुलवामा में as female multipurpose health worker के तौर पर काम कर रही कौंसर जबीन, जिनका नाम जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने अपने रेडियो टॉक शो आवाम की आवाज़ में कोविड 19 के वैक्सीनेशन ड्राइव में उनकी कंट्रीब्यूशन को लेकर अप्रिशिएट किया था, उस अप्रिसिएशन के लिए कौंसर जबीन ने अपना आभार प्रकट किया। श्रीनगर में कोविड केसेस में गिरावट को देखते हुए डीसी श्रीनगर ने फ्रेश ऑर्डर्स निकाले कि 50 परसेंट कैपेसिटी के साथ रेस्टोरेंट्स अब डाइनिंग फैसिलिटी के लिए खोले जा सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों, खेल जगत से भी कुछ खबरें जान लेते हैं। Indo American tennis player Sameer Banerjee ने विंबलडन बॉयज़ सिंगल्स का खिताब जीता। ओलंपिक मेडलिस्ट्स को इंक्लूड करने के लिए नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स सिलेक्शन को डिले किया गया। ये अवार्ड हर साल 29 अगस्त यानी नेशनल स्पोर्ट्स डे के दिन देश के प्रेसिडेंट के द्वारा दिया जाता है। और साथ ही दोस्तों, आपको ये भी बता दूं कि 29 अगस्त को जिस दिन हम नेशनल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट करते हैं, उस दिन हॉकी के लेजेंड मेजर ध्यानचंद की बर्थ एनिवर्सरी भी मनाई जाती है। इसी के साथ दोस्तों, हम आ पहुंचे हैं हमारे आज के आखिरी सेगमेंट में, जिसमें हम आप सभी के साथ आज दिन से जुड़ा इतिहास शेयर करते हैं। सो दोस्तों, आज ही के दिन भारत में निर्मित पहला स्टीमशिप डायना का 1823 में कलकत्ता में अनावरण किया गया था, यानी अनवील किया गया था। वहीं आज ही के दिन से जुड़ा आखिरी फैक्ट ये है कि हिंदी फिल्मों के निर्देशक बिमल रॉय का जन्म आज ही के दिन 1909 में यानी कि 1909 में हुआ था। तो दोस्तों, आज की QNS की न्यूज़ बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे ऐसे ही आंकड़े, इन्फॉर्मेशन और खबरें लेकर। तब तक के लिए आप बने रहिए QNS न्यूज़ के साथ और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।